subscribe किजिए हमारे चैनल को और प्रेस किजिए इस बेल आइकन को ताकि आप देख सेके हमारा वीडियो अबसे पहले नवस्कार दोस्तों तो आप लोग स्क्रिन पर देख पा रहे हूंगे कि हमारे पास है तीन तरह का फिश वेस्वास पहले हम लोग आपको दिखा रहे हैं यह यह partly उनकर आपको दिखा रहे हैं सिके ऊपर बहुत लोग का फरोसा है मैं बस दिखा रहा हूँ तीन face wash में से कौन सा अच्छा है यह बस एक knowledge के लिए experiment video हम लोग बना रहे हैं जिसको हम डेमो भी कर सकते हैं और एक दोस्ता आप देख पा रहे होंगे clearly आपको visible है यह भी एक बहुत जानावना ब्रैंड है ठीक है इसको भी आज हम लोग आत्मा के देखने वाले इसमें क्या है फिर दोस्तों हमारे पास मोदी केर का स्लोका का नीम एंड गोटुकुला फेस्वास जिसको हम लोग अभी आजमा के देखेंगे कि जब हम लोग फेस्वास करते हैं तो इसका क्या effect होता है हमारे skin के उपर तो दोस्तों पहले हम क्या करेंगे त हमारे चेहरे में दोस्तों क्या होता है कि पसीना होता है तो दोस्तों इस पानी में हम लोग नमक मिलाएंगे ताकि यह जो पानी है वो पसीने के तरह बन जाए मैं तीनों में एक चमच नमक मिला रहा हूं आप लोग गोर से दिखिएगा क्योंकि हमारे skin के उपर भी जब फेस के उपर भी पसीना आता है तो उसमें भी नमक होता है इसलिए मैं नमक मिला रहा हूं तीनों में अब इसको हम लोग थोड़ा सा श्टीर कर लेंगे लेकिन उससे पहले हम इसमें डालते हैं दोस्तो हमारे face wash सबसे पहले में डाल रहा हूं दोस्तो मोदी केर का जो श्लो का नीम एंड गोटुकला face wash से उसको में मिला रहा हूं अमें चाहता हूं आप focus करंए यहां पर ठीक है फिर दोस्तो हम लोग मिलाते हैं जो second brand है market का ठीक है इस हम लोग मिलाएगे जो on ह। फर्स्ट ब्रंड में आपको दिखाया था उसको मिला तो दोस्तो हम लोग face wash करते हैं तो face wash लगभग 5-10 मेंट करते हैं तो पहले हम एक काम करेंगे इसको हम लोग मिला लेते हैं अपस में अच्छे से श्टीर कर लेते हैं इसको ताकि हमको पता चले किया reaction हो रहा है और क्यों हो रहा है इसको आपको अच्छे से श्टीर करना है दोस्तों क्योंकि हम फेस्वस तूरेंत ही नहीं करते हैं एट लिस्ट 2-3 मिनिट के लिए हम फेस्वस करते हैं उसी तरह दोस्तों मैं स्पून को थोड़ा साफ कर रहा हूं अभी दूसरे ब्रांड को भी हम लोग श्टीर कर लेते हैं ताकि अच्छे से मिल जाए अभी दोस्तों हम लोग देखते हैं कि जो मोदी केर का फेस्वस है उसको भी हम लोग मिला देते हैं तो दोस्तों तीनों ग्लासेस को मैंने अच्छे से श्टीर कर लिया है अच्छे से मिला लिया है अब दोस्तों हम जो फेस्वस करते हैं तो हमारे स्किन के उपर फेस के उपर पसीना होता है और उसके साथ फेस्वस रियक्ट करता है दोस्तों बहुत से बार आप लोगों को ऐसा लगा होगा कि जैसे आप फेस्वस करते हैं तो उसके तुरंत बाद आपका स्किन जो है वह एकदम आपको मतलब ऐसा लगा होगा कि बहुत चिकनाइट उस पर बढ़ गई है ऐसा लगा होगा कि उसके उपर मतलब एक प्लास्टिक का जो कि आपसीने के साथ रियक्ट करके हमारे सरीर के ऊपर एक पतला प्लास्टिक का लेर छोड़ जाता है जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों कितना खाद इसमें से निकल रहा है भगवान को पता यह चीज क्या है यह वैक्स है चाहिए प्लास्टिक है क्या भी यह फाइवर में इतना इतना निकल रहा है मैं इसको नीचे फिर से उतना निकाल के आपको दिखा रहा हूँ अभी देखिए जितना निकालेंगे उतना निकलेगा यह पता नहीं क्या चीज है पर स्किन के लिए तो बहुत ही खराब है और यहां पर तो आपको बिलकुली दिख रहा होग तो एक पतला कोटिंग छोड़ जाता है यह अपना और इससे यह होता है कि हमारा जो लोमचिद्र होते हैं फेस पर वो रियक्ट नहीं कर पाते हैं बाहर ऑक्सिजन से और ऑक्सिजन के कमी के कारण हमारे जो स्कीन टोन है वो घढ़ता है और तरह तरह का जो प्रोब्लम है स्क कुछ भी इंप्यूरिटीज नहीं है बिल्कुल इसमें नमक भी मिल चुका है और चमच भी बिल्कुल ट्रांसपरेंटली दिख रहा है आप लोगों को तो दोस्तो हमको पता चल गया कि हमारे पास जो ब्रैंड है वो कितना अच्छा है और हम इसको कैसे यूज कर सकते हैं कैस और इस डेमो को हर एक इंसान के साथ शेयर कीजिए जिन लोगों को यूज का आप केर करते हो ठीक है दोस्तो और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूँ जरूँ सब्सक्राइब कर दिजिए और एसे इस वी वीडियो के लिशिए इंपने झाल झाल झाल